नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहाँ पे आप सभी के साथ बात करूंगा विप्रो के स्टॉक के बारे में और टेक्निकल से लेके फंडामेंटल्स तक सारी चीजें कवर करने वाले हम इस स्टॉक के बारे में भी। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, आज के सेशन में मार्केट में आपने एक गिरावट देखी है जो कि डेफिनेटली कहीं ना कहीं हर एक किसी के दिमाग में सवाल पैदा कर रही है अलग अलग कि क्या मैं अपनी पोजीशन हल्की कर लूँ स्टॉक मार्केट में, क्या गिरावट आ सकती है। इन सबसे पहले दो तीन बड़े मेन खबरें आई हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पहला तो यूरोजोन का इन्फ्लेशन का डाटा आता हुआ दिखा जो कि पॉजिटिव आया है। मार्केट का एक्सपेक्टेशंस अराउंड 9.5% के इन्फ्लेशन की थी, लेकिन उसके सामने कम यूरोजोन ने लगभग 9.1% पे इन्फ्लेशन दिया है, तो ये पॉजिटिव मानूंगा। और एक नेगेटिव चीज आती हुई दिखी है वो है जो कि भारत की बॉन्ड यील्ड है 10 इयर्स की, वो राइज होती हुई दिख रही है, 7.36% पे आती हुई दिखी है अभी, और ये नवंबर मंथ से अभी तक हाईएस्ट हो चुकी है। अब ये बॉन्ड यील्ड का बढ़ना नेगेटिव होता है मार्केट के लिए, और क्यों होता है नेगेटिव ये समझिए, क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं ना कोई फायदा नहीं है इन सब चीजों का। आज तो मैंने बता दिया महंगी हो गई है, खराब है, लेकिन क्यों खराब है ये तो आपको पता होना चाहिए ना। तो खराब इसलिए है क्योंकि जितना ज्यादा बॉन्ड यील्ड इंक्रीज होगा, फॉर एग्जांपल मान के चलो आपकी बैंक है कोई और आपको बैंक कह रही है भाई हम आपको साढ़े सात आठ परसेंट के रिटर्न्स देंगे, तो मुझे पता है आपको कम लग रहे होंगे, बट इस इक्विटी मार्केट से भी ओवरऑल आप पंद्रह दस पंद्रह परसेंट के अगर रिटर्न्स निकाल रहे हो ना साल में, तो बहुत बड़े रिटर्न्स होते हैं वो। आपके टोटल कैपिटल पे अगर आप पंद्रह परसेंट के गेन्स भी कर रहे हो तो वो अच्छे रिटर्न्स माने जाते हैं। बीस परसेंट कर रहे हो तो, तो आप जीनियस हो, ऐसा राकेश झुनझुनवाला जी कहते हैं। तो यहाँ पे ये बॉन्ड यील्ड जितना ज्यादा इंक्रीज होगी तो जो लोगों का पैसा है ना बड़े बड़े, वो फिर वहां निवेश करने लगते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है यार इक्विटी में तो थोड़ा मेरा रिस्क है, या मुझे साफ साफ साढ़े सात परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं, मैं यहाँ पे निवेश कर देता हूँ। तो पैसा वहां से बॉन्ड यील्ड में जाने लगता है, यानी लिक्विडिटी मार्केट से निकलती है और बॉन्ड यील्ड में जाती है, और इसी की वजह से ये सब नेगेटिव माना जाता है। तभी भी आपने कभी कभार सुना भी होगा कि बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से बाजार में गिरावट, तो वो यही रीजन होता है। तो ये तो मैंने आपको दो तीन बड़ी खबरें बता दी। अब आते हैं कि <clears throat> विप्रो के स्टॉक के बारे में कि विप्रो का शेयर है मेरे पास भाई, तो क्या करूं मैं, कंटिन्यू गिर रहा है ये स्टॉक, आज भी थ्री एटी टू रुपीज के लेवल्स पे आता हुआ दिखा है। पहले तो जो इसकी अर्निंग्स आने वाली है वो मैं बता दूं थर्टीन्थ जनवरी को आएंगी। आफ्टर मार्केट ही IT stocks maximum earnings पेश करते हैं। मंडे को आपके लिए टीसीएस के आने वाले हैं, शाम को पाँच छः बजे करीब अर्निंग्स आनी चाहिए विप्रो की। साथ ही साथ इंटर्म डिविडेंड को लेकर भी कंपनी विचार करेगी, और डिविडेंड ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा, एक डेढ़ दो रुपये के करीब का आ सकता है। लेकिन सवाल यह है कि इस स्टॉक में जो ये करेक्शन है, जो ये गिरावट है, इस करेक्शन में क्या करें, तो पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं फंडामेंटली, यानी कि लॉन्ग टर्म निवेशकों के हिसाब से। स्टॉक आपको ऊपर से अराउंड 45-50% की करेक्शन में मिल रहा है, बहुत अच्छा है। 130 रुपीज़ की बुक वैल्यू है स्टॉक की, जिसके सामने, सॉरी 120 की आई थिंक, जिसके सामने मैं एग्जैक्टली चेक ही कर लेता हूँ, जिसके सामने आपको ये स्टॉक अभी 382 रुपीज़ के लेवल्स पे मिल रहा है। तो किसी भी रेट से ले लो आप 120 या 130, तो 3 टाइम्स की बुक वैल्यू पे महंगा कहीं से कहीं तक नहीं दिखता। 130 रुपीज़ की है तो 3 टाइम्स से भी सस्ता हो गया है, 390 रुपये होता तो होता 3 टाइम्स, ठीक है। तो ये मतलब IT among other IT stocks से कंपेयर करूंगा तो ये मुझे बहुत सस्ता दिखेगा, ठीक। तो ये भी मेरे लिए फेवर में। अब ऐसा तो है नहीं कि IT stock खराब है तो सस्ता ही मिलेगा, आपको पता है ये वही स्टॉक है जिसने बहुत बड़ी बड़ी कहानियां हैं इस स्टॉक के बारे में, और 2021 में तो सबसे ज़्यादा यही भाग रहा था, सारे गिर रहे थे लेकिन ये फिर भी भाग रहा था। 36 के पीई तक चला गया था, जो कि कहीं से कहीं तक इसको सपोर्ट नहीं करता था, बट फिर भी पब्लिक खरीद रही थी उस समय। अब कोई खरीदने को तैयार नहीं है, ये होता है मार्केट में। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि स्टॉक सस्ता है, बहुत सस्ता है और अच्छा भी है, ठीक है। अब मैं इसकी रिटर्न ऑन इक्विटी देखूं तो 20.3% है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 21.1% है, 1.5% की डिविडेंड यील्ड है। गिरावट के पीछे के मेन कारण देखता हूं कि कोई इंटरनल इशू तो नहीं है, तो इंटरनल इशू कोई नहीं दिखेगा, थोड़ी सेल्स में गिरावट आई है क्योंकि पूरी ग्लोबल मार्केट्स में थोड़ा फॉल देखने को मिला है आपको। अमेरिका के बाजार नैस्डैक इंडेक्स 30-35% डाउन है 52 वीक हाई से, और ये स्टॉक्स कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वहां से मैटर करते हैं, तो इसकी वजह से आपको एक तो गिरावट देखने को मिल रही है आपको। तो हमें एक रीजन तो समझ में आ रहा है कि गिर क्यों रहे हैं। अब करना क्या चाहिए, तो यहां मेरे पास पहला आंसर तो ये निकल के आएगा कि करना मुझे ये चाहिए कि क्या मैं ग्लोबल मार्केट्स में गिरावट देख रहा हूं, तो मैं नहीं देख रहा हूं, क्योंकि Nasdaq index already last year पैंतीस, तीस, पैंतीस परसेंट गिरा है, गिरा है। इस, इस साल भी अगर मैक्सिमम कंसोलिडेशन भी होता है या गिरता भी तो 10-15% से ज़्यादा 50% क्रैश हो जाएगा, इससे ज़्यादा क्या खत्म थोड़ी हो जाएगा नैस्डैक। तो मेरे हिसाब से ये साल होना चाहिए IT stocks के नाम। सेकेंड हाफ होगा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज मैं यहाँ से एक साल और आगे चला जाऊं तो बहुत तगड़ा दिखता है मुझे ये। यहाँ पैसा मेरे को ऐसा लगता है कि 25 से 50% तक बनेगा डेफिनेटली, बड़ी तेजी बनेगी, मतलब छोटी मोटी नहीं बनेगी IT में। जितनी बड़ी गिरावट और कंसोलिडेशन हुआ है ना समय के हिसाब से, उतनी बड़ी तेजी बनेगी। तो फंडामेंटली तो मुझे सब कुछ अच्छा दिख रहा है। अब आता हूँ टेक्निकल लेवल्स पे। तो टेक्निकल लेवल्स पे पहला एक इवेंट है स्टॉक में, वो है इसके अर्निंग्स थर्टींथ जैन को। तो अर्निंग्स देख लेते हैं एक तो हम, और दूसरी बात चार्ट्स तो नेगेटिव है, कंटिन्यू गिरावट देखने को मिल रही है। मार्केट ऊपर जाती है तो कहीं नहीं जाता स्टॉक, लेकिन नीचे में फ्रेश लोज जरूर लगाने लगता है। ये स्टॉक में एक सपोर्ट है अराउंड 370 के करीब का, उसके नीचे स्टॉक 340 के पहले नहीं रुकेगा। ये दिखता है हमें इसके टेक्निकल लेवल्स पे, चार्ट्स पे जो दिखाई दे रहा है। तो अब क्या करें, बेच के 340 पे ले लें। देखो ना आपको पता ना मुझे पता कि कितना गिरेगा, तो इनकेस अगर 340 आता है तो बेचने की राय नहीं दूंगा और खरीदने की राय दूंगा मैं आपको। देखिए सिंपल सा लॉजिक है, पैसा बनाना है आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा, इधर उधर की सुनोगे तो हमेशा नुकसान ही खाओगे।
यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कंपनी अच्छी है, स्टॉक अच्छा है और गिरावट के पीछे का रीजन ये है और आगे के लिए कैसा दिखता आउटलुक, वो आप अपने आप से सवाल करो, समझ में आ जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं आए तो जो मैंने बोला है उसको सर्च करने लगो गूगल पे। अगर मेरी सारी बातें सच निकलती हैं तो आप डेफिनेटली बने रहना। अगर आपको लगे नहीं यार ये बंदा यहाँ पे तो झूठ बोल रहा है, ऐसा तो है ही नहीं, तो फिर आप निकल सकते हो। तो ये वीडियो मेरी विप्रो के स्टॉक को लेकर, होप आपको मैं क्लियरली समझा पाया हूँ। Thank you so much for watching this video, have a great day.